INBCN के business news में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ पल्लवी।
हरे निशान पर खुला शेयर बाजार, सेंसेक्स दो सौ चौरानवे अंक के ऊपर तो निफ्टी इक्कीस हजार नौ सौ के पार। एलन मस्क ने फिर लगाया पैसों का अंबार, एक झटके में आठ दशमलव उनचालीस अरब डॉलर पर गई नेटवर्थ। रिलायंस ने 19 साल में कमाए 19 लाख करोड़ रुपए, एक ट्रिलियन डॉलर पर पहुंचने की तैयारी में मुकेश अंबानी।
हफ्ते की आखिरी कारोबारी दिन यानी शुक्रवार को शेयर बाजार की सकारात्मक शुरुआत हुई। सेंसेक्स खुलते ही 306 अंकों की बढ़ोतरी के साथ बासठ पर पहुंच गया। वहीं निफ्टी कारोबारी 90 अंकों की बढ़त के साथ 22,000 का आंकड़ा पार कर गया।
सेंसेक्स में अधिकतर कंपनियों के शेयर शुरुआती कारोबार में हरे निशान पर खुले। इनमें टाटा मोटर्स और महिंद्रा एंड महिंद्रा के शेयरों में तो दो फीसदी तक उछाल देखने को मिली। वहीं निफ्टी में भी अधिकतर कंपनियों ने बड़ी छलांग लगाई है।
दुनिया के सबसे बड़े रईस एलन मस्क की नेटवर्थ में गुरुवार को आठ दशमलव उनचालीस अरब डॉलर यानी कि करीब सत्तर हजार करोड़ रुपए की काफी तेजी आई है। नए साल में पहली बार मस्क की नेटवर्थ में इतनी उछाल देखने को मिल रही है।
इसकी वजह है कि इलेक्ट्रॉनिक कार बनाने वाली कंपनी टेस्ला के शेयरों में गुरुवार को छह दशमलव बाईस प्रतिशत तेजी आई। इसके साथ ही मस्क की नेटवर्थ 214 अरब डॉलर पहुंच गई है और वह 200 डॉलर प्लस क्लब में शामिल अकेले रईस है। हालांकि इस साल उनके नेटवर्थ में कुल 15.3 अरब डॉलर की गिरावट आई है और टॉप 10 में वह नेटवर्थ गंवाने वाले एकमात्र अरबपति है।
पेटीएम की फास्टैग यूजर के लिए बड़ी खबर सामने आई है। National highway authority of India की रोड टोलिंग अथॉरिटी की ओर से फास्टैग यूजर के लिए सलाह जारी की गई है। एनएचएआई ने अलर्ट जानकारी कर लोगों से अधिकृत बैंकों से फास्टैग खरीदने का आग्रह किया है।
पेटीएम फास्टैग यूजर को नया फास्टैग लेना होगा। अब फास्टैग जारी करने के लिए पेटीएम पेमेंट बैंक अधिकृत बैंक नहीं रह गए हैं। आईएचएमसीएल ने उन 32 बैंकों की सूचना जारी की है जहां से यूजर अपने लिए फास्टैग खरीद सकते हैं। फास्टैग देने वाले बैंकों की लिस्ट से पेटीएम पेमेंट बैंक का नाम गायब है। पेटीएम का नाम लिस्ट से हटा दिया गया है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक जिन लोगों को पेटीएम टैग मिले हैं उन्हें उसे सरेंडर करना होगा और अधिकृत बैंकों से नए टैग खरीदने होंगे। पेटीएम पेमेंट बैंक के फास्टैग जारी करने वाली अधिकृत बैंकों की लिस्ट से बाहर होने से इसके करीब 2 करोड़ यूजर्स पर असर पड़ेगा। इन यूजर्स को अब नया फास्टैग लेना होगा। पेटीएम का फास्टैग अब 29 फरवरी के बाद रिचार्ज नहीं हो पाएगा।
देश की सबसे वैल्यूएबल कंपनी रिलायंस इंडस्ट्री का मार्केट कैप हाल ही में 20 लाख करोड़ रुपए पहुंच गया है। मुकेश अंबानी यह कंपनी दलाल स्ट्रीट के इतिहास में सबसे ज्यादा कमाई करने वाली कंपनी है। पिछले 19 साल में इस कंपनी के मार्केट कैप में 19 लाख करोड़ रुपए का इजाफा हुआ है।
इस अवधि में कंपनी के मार्केट कैप में सालाना एक लाख करोड़ रुपए की बढ़ोतरी हुई है। रिलायंस का मार्केट कैप अब मैकडोनल्ड्स, पेप्सिको, नेटफ्लिक्स और एक्सेंचर से ज़्यादा हो गया है। रिलायंस दो अरब डॉलर के मार्केट कैप के साथ दुनिया की तैंतालीसवीं सबसे मूल्यवान कंपनी है। दो अरब डॉलर के मार्केट कैप के साथ दुनिया की तैंतालीसवीं सबसे मूल्यवान कंपनी है। एक रिपोर्ट के मुताबिक 2032 तक भारत को पहला ट्रिलियन डॉलर स्टॉक करीब तिरासी लाख करोड़ रुपए मिल सकता है और इस होड़ में रिलायंस सबसे आगे चल रही है। रिलायंस बैंक का मार्केट कैप 2005 में एक लाख करोड़ रुपए था। जुलाई 2017 में यह पाँच लाख करोड़ रुपए था। नवंबर 2019 में 10 लाख करोड़ रुपए तो सितंबर 2021 में 15 लाख करोड़ रुपए था और 13 फरवरी 2024 को 20 लाख करोड़ रुपए पहुंचा। यह साल रिलायंस के लिए काफी अहम होने वाला है। इसकी वजह यह है कि कंपनी अब इन्वेस्टमेंट से मोनिटाइजेशन फेज में आ गई है। पिछले तीन महीने में कंपनी का शेयर 28 प्रतिशत चढ़ा है। रिलायंस का बिजनेस पेट्रोकेमिकल से लेकर न्यू एजेंसी, टेलीकॉम और रिटेल तक फैला है। अगर रिलायंस देश का पहला ट्रिलियन डॉलर स्टॉक बनता है तो इससे अंबानी परिवार की नेटवर्थ में भी काफी इजाफा होगा। रिलायंस ग्रुप में अंबानी परिवार की आधी से अधिक हिस्सेदारी है।
एक बार फिर से किसान आंदोलन दिल्ली से सटे बॉर्डर पर देखने को मिल रहे हैं। 16 फरवरी के दिन भारतीय किसान यूनियन ने मजदूर यूनियन के साथ मिलकर भारत बंद करने का ऐलान किया है। इसका असर बैंक से लेकर डिमांड एंड सप्लाई पर देखने को मिल सकता है।
अगर भारत बंद के दौरान रेलवे ट्रैक पर जाम लगता है तो आम जनता को इसका नुकसान उठाना पड़ सकता है। समय पर दवाएं और जरूरी चीजें देश के लिए कोने से दूसरे कोने तक नहीं पहुंच पाएंगी। इसका असर आम जनता को अधिक कीमत के साथ चुकाना पड़ सकता है। 8 दिसंबर 2020 को जब भारत बंद का ऐलान किया गया था, तब देश को 25 से 30 हजार करोड़ रुपए का नुकसान हुआ था। यह आंकड़ा 2020 का है, अभी 2024 चल रहा है। एक्सपर्ट की माने तो यह आंकड़ा चालीस हजार करोड़ रुपए तक पहुंच सकता है। सीआईआई की रिपोर्ट यह बताती है कि भारत बंद से हुए नुकसान की भरपाई नहीं की जा सकती है, क्योंकि यह देश की इकोनॉमी से उस ब्रेक की तरह काम करता है जिसे एक बार इस्तेमाल करने के बाद जमीन पर नुकसान की ऐसी निशानी छोड़ता है जिसे चाहकर भी ठीक नहीं किया जा सकता है।
हरे निशान पर खुला शेयर बाजार, सेंसेक्स दो सौ चौरानवे अंक के ऊपर तो निफ्टी इक्कीस हजार नौ सौ के पार। एलन मस्क ने फिर लगाया पैसों का अंबार, एक झटके में आठ दशमलव उनचालीस अरब डॉलर पर गई नेटवर्थ। रिलायंस ने 19 साल में कमाए 19 लाख करोड़ रुपए, एक ट्रिलियन डॉलर पर पहुंचने की तैयारी में मुकेश अंबानी।
खबरों का सिलसिला यूं ही जारी रहेगा, देखते रहिए INBCN news. नमस्कार।